हलो एवरिवन आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास 5 के इंगलिस बुक मैरी गोल्ड का पोएम आइसक्रीम मैन का हिंदी समरी तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं आइसक्रीम मैन दोस्तो गर्मी के दिनों में हम सभी को आइसक्रीम खाना बड़ा ही पसंद होता है क्यूंकि ये ठंड़ा, मीठा और बड़ा ही क्रीमी लगता है तथा खाने में भी बड़ा ही स्वादिश्ट लगता है गर्मी के दिनों में लगभग सभी लोग आइसक्रीम को चखना पसंद करते हैं तथा मुझे लगता है कि गर्मी के मौसम में उनका जो फैबरेट बेक्ती होता है वो भी आइसक्रीम वाला ही होता है जो उनके लिए परतेक दिन आइसक्रीम उनके गलियों तक पहुँचाता कभी ने इस कविता में आईस्क्रीम मैन वाले के बारे में बर्णन किया है और उसी के बारे में बताया है तो चलिए अब कविता की तरफ रूख लेते हैं कभी यहां वर्नन करता है कि गर्मियों में बच्चे आईस्क्रीम बहुत पसंद करते हैं गर्मी के दिनों में आईस्क्रीम वाला उनकी गलियों में अपनी गोल छत्री से ढखी हुई गाड़ी के साथ आता है तथा उसके पास अलग-अलग रंगों के तथा अलग-अलग स्वादवाला आइस्क्रीम भी होता है जिन में वनीला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेली ये सभी फ्लेबर उसके पास मौझूद होता है तथा उसके पास जो आइस्क्रीम के जो सेफ होते हैं वो भी अलग-अलग सेफ और साइज में उनके पास आईस्क्रीम मौजूद रहता है तथा बच्चे जब आईस्क्रीम को खाते हैं और जो आईस्क्रीम मैन के पास अलग-अलग स्वाद वाला जो आईस्क्रीम होता है उन्हें बच्चों को चखना बड़ा ही अच्छा लगता है वह कुप्पी को मलाईदार और थंडी आईस्क्रीम से भर देता है आईस्क्रीम के साथ वो थंडे और रंग विरंगे सीतल पर भी बेज़ता है यानि की cold drinks जो होता है उसे भी बेज़ता है आईस्क्रीम वाले की गाड़ी फूलों की क्यारी जैसी सजी हुई रहती है उसके चारो और मधुमक्षियों की भाती एकत्रित हो जाते हैं और अपने अपने आइसक्रीम को पाने के लिए उनमें होड मत जाता है बच्चे कहते हैं कि जल्द से जल्द मुझे वो वाला आइसक्रीम दो या इस फ्लेवर वाले आइसक्रीम दो इसलिए कभी ने गर्मी के मौसम में बताया है कि सभी लोग का जो प्रिये बेक्ती हो जाता है वो एक आइसक्रीम वाला हो जाता है क्यूंकि वो ही उनके जीवों की स्वाद जो होता है आइसक्रीम उन तक पहुँचाने का काम करता है तो दोस्तो यह था इस पोयम का हिंदी समरी इस वीडियो में बस इतना ही मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए तब तक के लिए दोस्तो धन्यवाद नमस्कार